मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 का शंखनाद हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी के द्वारा चार लिस्ट जारी कर दी गई है, जिसमें विभिन्न प्रत्याशियों को उतारा जा चुका है। और sihawal विधानसभा की अगर बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी ने अपनी उम्मीदवार विश्वामित्र पाठक को मैदान में उतार दिया है। कांग्रेस पार्टी से लगातार परंपरागत सीट से जो लड़ते आ रहे हैं कमलेश्वर पटेल, वो प्रत्याशी होंगे। वहीं बात की जाए बहुजन समाजवादी पार्टी की, बीएसपी की, उसने अपनी उम्मीदवार को यहाँ पर घोषित कर दिया है और यहाँ पर रानी वर्मा को टिकट मिला है। रानी वर्मा जो लगातार बीएसपी से विधानसभा क्षेत्र में लगातार सक्रिय रही हैं और लगातार जनहितों के काम में लगातार एक्टिव नजर आती रही हैं। तो सबसे पहले रानी जी, आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
टिकट आपको मिला बहुजन समाजवादी पार्टी से, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।
जी। धन्यवाद।
बात की जाए विधानसभा चुनाव की, विधानसभा चुनाव को लेकर के क्या आपकी तैयारियां चल रही हैं?
देखिए, सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से मैं अपने sihawal विधानसभा के जो पब्लिक है, जो जनता है, उसको बहुत बहुत हम धन्यवाद करते हैं, सादर प्रणाम करते हैं, जय भीम करते हैं, जय जोहार करते हैं। जो विधानसभा का चुनावी माहौल है तो ये तो पब्लिक एंड टाइम पे तय करेगी को किसको चूज करती है, किसको पसंद करती है। क्योंकि इस साल का जो चुनाव है, जो इलेक्शन है, तो कहीं ना कहीं एक अलग रुख देखने को मिल रहा है और ये तो रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा। और लगभग लगभग पब्लिक बदलाव चाहती है, खासकर विधानसभा sihawal में। अभी तक पब्लिक को तीसरा कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा था, तो उसकी मजबूरी थी एक फुटबॉल की तरह इधर से ठोकर लगे तो उधर जाना, उधर से ठोकर लगे तो इधर आना। लेकिन पब्लिक भी खुश है तीसरा ऑप्शन पा करके, और पब्लिक का अच्छा रुझान है। और जिस तरह से अभी माहौल देखा जा रहा है तो विधानसभा sihawal में परिवर्तन होगा, बिल्कुल होगा।
आपकी चुनावी रणनीति क्या होगी?
देखिए, सबसे पहले तो मैं कहना चाहती हूँ, जो हमारा चुनावी रणनीति है वो हमारे संगठन के लोग तय करेंगे और अभी हम इसके विषय में कुछ नहीं कह सकते। कुछ बातें हैं जो गोपनीय में रखी जाती है, अभी उसको हम ओपन नहीं करेंगे। जो हम हमारी अगली रणनीति होगी तो आने वाले इंटरव्यू में हम ज़रूर बताएंगे। जी।
चुनावी सफर में आपके मुद्दे क्या होंगे?
सबसे पहले तो हमारे समाज में आप देख रहे हैं कि कितना अत्याचार लगातार बहन बेटियों के साथ शोषण होता आ रहा है। कोई उनकी लड़ाई लड़ने वाला नहीं है, कोई उनके मुद्दों को उठाने वाला नहीं है। मणिपुर की घटना आपने देखा है, दो आदिवासी महिलाओं को नंगा करके एक रोड प्रदर्शन कराया गया और जो सत्ताधारी अभी वहाँ पे वर्तमान में सत्ताधारियों का शासनकाल है, और हमारे वर्तमान की घटना रामनगर हमारे यहाँ से तीन से चार किलोमीटर के आसपास में पड़ता है। वहाँ पर एक केवट परिवार की लड़की के साथ में छह लोगों ने मिल कर के बलात्कार किया है। और अभी सीधी के पास में एक छिरौही गांव में काजल कोल नाम की जो बिटिया है, सत्रह वर्षीय बिटिया को दो दरिंदों ने उसके भाभी के साथ सामने नोच नोच कर खाया है और सुबह गला दबा के मार दिया। तो हमारा जो मुद्दा रहेगा, सबसे पहले तो बहन बेटियों को सुरक्षित करना रहेगा, उनको मान सम्मान दिलाना रहेगा। और दूसरा मुद्दा जो हमारे गरीब परिवार के लोग हैं, उनको जो पढ़ाई का अवसर जो उनको मिलना चाहिए नहीं मिल पा रहा है, तो उस पर हम पूरा फोकस करेंगे। तीसरा मुद्दा हमारा जो बिजली की समस्या है वो तो आप देख ही रहे हैं। सिहावल की जो समस्या है लगातार बिजली की, तो उसमें तो हर पब्लिक वाकिफ़ है। रात रात भर हम लोग बैठ के सुबह करते हैं। चौथा गंभीर समस्या हमारे यहाँ वर्तमान सिहावल की मैं बात कर रही हूँ, हालांकि हर जगह की समस्या है लेकिन मैं सिहावल की बात कर रही हूँ। यहाँ पे जो आवारा पशु हैं वो शाम के टाइम हो या दिन का टाइम हो ऐसे बैठ जाते हैं कि रोड से निकलना मुश्किल होता है। तो उनको भी कहीं न कहीं गौशाला सुरक्षित करवाना भी हमारा मुद्दा रहेगा। बिल्कुल।
आपने अभी अत्याचार और अन्याय की बात कही, उकसा कांड को आपने भुला दिया।
बिल्कुल, उकसा कांड में हमारे आदिवासी समाज पर संतोष कोल हैं और उनके घर में घुस करके दबंग पटेलों ने धारदार हथियार कुल्हाड़ी से जानलेवा हमला किया। उसको 28 टाँके लगे, उसको हम लोगों ने रिफ़र करवाया सीधी के लिए, वहाँ पे उनका ट्रीटमेंट चला और आरोपी गिरफ्तार नहीं हुए थे। तेरह दिन के बाद हमने अपने लोगों से बातचीत करके धरना किया थाने पे जाकर। एसपी महोदय जी से मेरी बात हुई, माननीय टीआई महोदय जी से हमारी बात हुई, हमने न्याय मांगा उनसे कि संतोष के साथ न्याय होना चाहिए। तो पूर्णतः जो न्याय मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पाई है। दो आरोपी अभी भी गिरफ्तार नहीं हुए हैं। तो कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन भी दबाव में रहती है। तो हम उम्मीद करते हैं आपके इस चैनल के माध्यम से पुलिस प्रशासन को भी जो दिन रात एक करके मेहनत करते हैं उनको भी हम कहना चाहते हैं कि उनका दायित्व तो है अपने ड्यूटी को निर्वहन करना, पब्लिक को न्याय दिलवाना और किसी दबाव में वो ना आए। हमारा यही रिक्वेस्ट, वही निवेदन है। और आप आप तो देख ही रहे हैं लगातार जो
इस पूरे मामले में किसका हाथ हो सकता है, किसका संरक्षण हो सकता है?
देखिए, अब सबसे बड़ी बात है सच्चाई सबको पता है, कोई सामने आना नहीं चाहता। पैंतालीस साल का माननीय माननीय महोदय जी का जो गढ़ रहा है पटेल साहब का, तो वो बात हर किसी को पता है। और उनके संरक्षण में, उनके गांव में, उनके पंचायत में और उन्हीं के हितैषियों के द्वारा ऐसा कांड हो जाना, ये सारी बात सिद्ध है कि ये किसका हाथ है, कहने की बात नहीं है। अगर उनका हाथ नहीं होता तो आज संतोष कोल को पूर्णतः न्याय मिलता, लेकिन उनका हाथ कहीं ना कहीं नहीं पूरी तरह से था। संतोष कोल को न्याय नहीं मिल पाया है, जिसमें से दो आरोपी अभी भी गिरफ्तार नहीं हुए हैं, तो उनका पूरा हाथ है। और जनता जग गई है, पब्लिक समझदार हो गई है, सही और गलत का फैसला जनता करेगी, क्योंकि ये लोकतंत्र है, राजतंत्र नहीं है। यहाँ पब्लिक इस बार जवाब दे देगी कि पब्लिक किसको पसंद करती है। आज के छिहत्तर वर्ष पहले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने रानी के पेट से राजा पैदा होने का सिस्टम ख़त्म कर दिए हैं। वो पेटी के बोर्ड से राजा पैदा करते, मतलब करने का सिस्टम बना गए हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो उत्तर है ये पब्लिक इस बार दिखाएगी, करके दिखाएगी, ये हमारा भरोसा है sihawal की जनता पे।
आपने अभी सजातीय लोगों को या सामुदायिक लोगों को लेकर चर्चा की, क्या सिर्फ आपको अपने समुदाय वर्ग का ही सिर्फ मत चाहिए या फिर अन्य वर्ग का भी?
देखिए, हम बहुजन समाज पार्टी के लोग हैं, हम लोग बदले की भावना नहीं रखते हैं, हम लोग बदलाव की भावना रखते हैं। ज़रूर हमारी बहन बेटियों के साथ लगातार अन्याय अत्याचार हो रहा है, लेकिन जिस दिन हमारी पार्टी सत्ते पे आएगी, हम सब सत्ते पे जाएंगे, तो हम लोग बद-, मतलब बदले की भावना नहीं, बदलाव लाना चाहेंगे। सर्व समाज की बेटियों को, सर्व सर्व समाज की बहुओं को, सर्व समाज की जो हमारी महिलाएं हैं उनको हम आदर और सम्मान और न्याय दिलाएंगे। ये हमारा प्रथम उद्देश्य रहेगा। इसमें कोई जातिगत या कोई ऐसा सिस्टम नहीं बनेगा कि हमारे समाज के हैं, हमारी जात के हैं तो बस उन्हीं का हम ऐसा भला करेंगे, ऐसा नहीं होगा। सर्व समाज की जो नारी है, नारी का हमारी बहुजन समाज पार्टी सम्मान करना जानती है, करती रहेगी।
रानी वर्मा sihawal विधानसभा से प्रत्याशी हैं, उनको कितना आसार है, कितना मत वो प्राप्त करेंगी और कितने मतों से वह सहमत के अंतर में रहेंगी?
बिल्कुल, सबसे पहली बात तो ये जो माननीय बहन जी का हमें आशीर्वाद मिला है तो उनके भरोसे पे हम खरा उतरने की कोशिश करेंगे। और दूसरी बात, जो पब्लिक का आशा हम पे है कि आने वाले चुनाव में हमारा प्रत्याशी कैसा होगा, उसका विचार कैसा होगा, उसका स्वभाव कैसा होगा, तो हमारे ऊपर पब्लिक का पूरा भरोसा है और भरोसे पे हम खरा उतरेंगे तो हमारी पब्लिक भी हमारे साथ खरा उतरेगी। और मैं आपके इस चैनल के माध्यम से बता देना चाहती हूँ कि 2023 में विधानसभा sihawal में परिवर्तन परिवर्तन परिवर्तन, ओनली वन बहुजन समाज पार्टी का ही विधायक बन के यहाँ से भोपाल जाएगा। आपके जानकारी के लिए मैं आपको बताना चाहती हूँ।
चलिए, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप।
धन्यवाद सर।
तो निश्चित तौर पर sihawal विधानसभा से बहुजन समाज पार्टी के द्वारा रानी वर्मा को प्रत्याशी बनाया गया है और उनका कहना है कि हम इस बार प्रचंड बहुमत से जीतेंगे और विधानसभा में sihawal से बीएसपी का ही विधायक बैठेगा। तो निश्चित तौर पर sihawal विधानसभा में इस बार कांटे की टक्कर देखने को मिल सकती है और बहुजन समाज पार्टी इस बार भाजपा और कांग्रेस दोनों की गणित बिगाड़ सकती है। हम जल्द ही मिलेंगे फिर से किसी नए प्रत्याशी के साथ किसी अन्य विधानसभा में। तब तक आप बने रहें कैमरामैन मोहित द्विवेदी के साथ। मैं अमर द्विवेदी, PRATHAM NYAY NEWS।